इस वीडियो में मैं आपको कक्षा दसवीं का सेकंड टर्म का सैंपल क्वेश्चन पेपर बताऊंगा Hindi Medium में। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर जितने भी सैंपल क्वेश्चन पेपर अपलोड किए जाते हैं वे सभी सैंपल क्वेश्चन पेपर जो होते हैं वह इंग्लिश मीडियम में होते हैं। ठीक है, तो मैं इस वीडियो में आपको Standard Maths यानी कि मानक गणित का सैंपल क्वेश्चन पेपर के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सभी क्वेश्चन आपको मैं Hindi Medium में बताऊंगा और एक्सप्लेन करूंगा। तो इससे पहले जितने भी वीडियोस अपलोड किए जा चुके हैं वे सभी वीडियो आपको ऊपर आई बटन में या फिर उन सभी वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सीबीएसई प्रतिदर्शी प्रश्न पत्र एसक्यूपी, ठीक है, प्रतिदर्शी प्रश्न पत्र यानी कि सैंपल क्वेश्चन पेपर, गणित मानक यानी कि स्टैंडर्ड, कक्षा 10, सत्र जो है आपका सीजन वो 2021-22 है और द्वितीय आवधिक यानी कि सेकंड टर्म है, टर्म जो है वो 2 है। तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको टोटल 2 घंटे का समय दिया जाएगा। ठीक है, और इसमें टोटल 14 प्रश्न रहने वाले हैं और जितने जितने भी क्वेश्चन है वो टोटल जो अंक है इसका क्वेश्चन जितने भी टोटल 40 अंक का जो है ये प्रश्न पत्र रहने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पर सामान्य निर्देश देख लेते हैं कि आपका सैंपल क्वेश्चन पेपर का स्ट्रक्चर किस प्रकार से है। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपको इस सैंपल क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन चाहिए तो आप सिंपली नीचे कमेंट कर सकते हो। ठीक है, मैं जल्द ही जि-, जितने भी सैंपल क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चंस है उन सभी क्वेश्चन पर वीडियो बनाते जाऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहला बिंदु है कि इस प्रश्न पत्र में 14 प्रश्न है जो 3 खंडों क, ख और ग में विभाजित है। ठीक है, इस प्रश्न पत्र में टोटल 14 प्रश्न है जो कि क, ख, ग, घ, क, ख, ग 3 खंडों में विभाजित है। सभी प्रश्न अनिवार्य है। ठीक है, फिर खंड, खंड क जो है यानी कि सेक्शन फर्स्ट सेक्शन जो है आपका उसमें टोटल जो है वो 6 प्रश्न है और एक प्रश्न 2 नंबर का है। ठीक है, यानी कि टोटल खंड क जो है वो आपका 12 नंबर का रहने वाला है। 6 प्रश्न है और एक प्रश्न 2 नंबर के है तो आपके टोटल 12 नंबर हो जाते हैं, जिसमें 2 प्रश्न में आंतरिक विकल्प दिए गए हैं, यानी कि 2 प्रश्न जो है उसमें आपके ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, उन दोनों में से आप कर सकते हो कोई सा भी, यानी कि अथवा वाला दिया गया है। फिर नेक्स्ट जो है फोर्थ खंड क में 4 प्रश्न है। ठीक है, प्रत्येक प्रश्न जो है वो 3-3 अंक का है, यानी कि एक प्रश्न 3 अंक का है, तो टोटल जो है खंड क ख जो हो गया वो, वो आपका 12 नंबर का हो गया। ठीक है, खंड क भी 12 नंबर का, खंड ख भी 12 नंबर का हो गया। फिर नेक्स्ट है आपका खंड ग, तो खंड ग में टोटल 4 प्रश्न है। ठीक है, टोटल 4 प्रश्न है, जिस तो प्रत्येक प्रश्न जो है वो आपका चार नंबर का है, ठीक है, यानी कि ये हो गए टोटल आपके चार चौके सोलह, ठीक है, बारह दूनी चौबीस और सोलह हो जाते हैं टोटल आपके चालीस। तो अब जो आपका खंड ग रहने वाला है, यानी कि तीसरा खंड में आपके दो जो प्रश्न है वो केस स्टडी आधारित है, ठीक है, यानी कि आ, केस स्टडी मतलब समझ सकते हो कि कुछ पैराग्राफ दिया जाएगा और उसको आपको ध्यान से पढ़ना है और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन दिए जाएंगे उस क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है, ओके। और बाकी दो प्रश्न जो है वो काफ़ी ज़्यादा चार अंक के, चार चार अंक के दो प्रश्न दिए जाएंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं कि क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार का है। यदि आपको इस क्वेश्चन का सोल्यूशन चाहिए तो आप सिंपली नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं जल्द ही इनके सोल्यूशन पर वीडियो लाऊंगा। और जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि आपका सपोर्ट मटेरियल जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मैं जल्द ही आपके सपोर्ट मटेरियल पर भी वीडियोस लाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपका खंड क जो है वो खंड क का पहला प्रश्न है। एपी यानी कि समांतर श्रेणी छः नौ बारह पंद्रह के लिए ए पच्चीस घटा में ए पंद्रह का मान ज्ञात कीजिए। हमें ये एपी दिया गया है और इसमें हमें ये मान ज्ञात करनी है ए ट्वेंटी फाइव माइनस में ए पंद्रह। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। फिर इसी का अथवा में है, यदि एपी के सातवें पद, ठीक है, एपी के सातवें पद का सात गुना पांचवें पद के पांच गुना के बराबर है तो इसके बारहवें पद का मान ज्ञात कीजिए। ये भी क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आपका दूसरा प्रश्न है, इन दोनों में से आपको कोई एक प्रश्न करने हैं, ठीक है, और ये आपके दो नंबर के हैं। काफ़ी इजी इजी क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। दूसरा है, m का मान ज्ञात कीजिए ताकि द्विघात समीकरण m गुणा में एम एक्स पाँच एक्स माइनस में छः बराबर जीरो के दो बराबर मूल है, ठीक है। आपने विविक्तर पढ़ा होगा, ठीक है, ये विविक्तर से रिलेटेड काफ़ी इजी क्वेश्चन है, दो नंबर के हैं। फिर आपका तीसरा प्रश्न है, एक बिंदु P से एक वृत्त C, ठीक है, जो कि आपका यहाँ से ओ आर, ठीक है, ये O R, O R, O या फिर आर, ठीक है, ये बीच वाला O है और ये आपका आर रेडियस यानी कि त्रिज्या है, पर दो स्पर्श रेखा है पी ए, ठीक है, दो स्पर्श रेखा है, यह है पी ए और नेक्स्ट है आपका ये पी बी, ठीक है, पी ए और पी बी। यदि ओ पी टू आर है, ठीक है, ओ और पी ये जो है ये टोटल ये दो आर है, तो ए बी पी, ठीक है, ए बी पी, ठीक है, ये ए बी पी ज्ञात करना है और ए बी पी किस प्रकार का त्रिभुज है हमें ये भी बताना है, ठीक है, यानी कि हमें ए बी पी ये त्रिभुज जो है वो उस त्रिभुज के बारे में बताना है और ये किस प्रकार का त्रिभुज है। तो ये सिंपली समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन है आपके जित-, इस Sample Paper में जितने भी क्वेश्चन हैं वो काफ़ी ज़्यादा इजी है, आप इजीली इन सभी क्वेश्चन को समझ सकते हो।
मैं जल्द ही इस पर वीडियो बना दूंगा यदि आपका कमेंट रहा तो। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार है, एक लंबवृत्तीय शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 12320 सेंटीमीटर वर्ग है, ठीक है, यानी कि सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि इसके आधार की त्रिज्या छप्पन सेंटीमीटर हो तो इसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। दो नंबर का क्वेश्चन है, बेलन से वृत्तीय शंकु से संबंधित क्वेश्चन है, जो कि ये चौथा क्वेश्चन भी आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इजी भी है। फिर नेक्स्ट आपका पांचवा है, जो कि संख्यायिकी चैप्टर जो है आपका चौदहवां चैप्टर, उस चैप्टर से लिया गया है। तो यहाँ पर श्रीमती गर्ग ने अपने छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों को निम्नलिखित तालिका में दर्ज किया, ठीक है। श्रीमती गर्ग जो है वो टीचर है, उन्होंने अपने क्लास के कुछ आंकड़े को, डाटा को कुछ इस प्रकार से यहाँ पर सारणी में जो है वो बताया है। उसने कक्षा के छात्र के मॉडल अंकों की गणना 45 के रूप में की। आंकड़ों को प्रिंट करते समय एक खाली छोड़ दिया गया था। नीचे दी गई तालिका में लुप्त आवृत्ति ज्ञात कीजिए। तो ये जो है ये आपका संख्यायिकी दिया गया है, ठीक है, और इसमें आपका यहाँ जो है गायब है, ठीक है, ये आपको बताना है इस बीच में कौन सी संख्या आएगी। छठा प्रश्न है, यदि ऋतु अपनी वास्तविक आयु से पाँच वर्ष छोटी है तो उसकी वायु का वर्ग उसके वर्तमान वायु के पाँच गुना से ग्यारह अधिक होता है, उसकी वर्तमान वायु क्या है? ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये जो है आपका द्विघाती समीकरण, ठीक है, द्विघाती समीकरण जो चैप्टर है उस चैप्टर से लिया गया है। तो ये प्रश्न भी आपका दो नंबर का रहने वाला है। तो यदि आप कमेंट करते हो तो मैं इस पर जल्दी ही वीडियो बनाऊंगा। ये वीडियो जो है ओनली वन में आपको इसमें क्वेश्चंस बताने के लिए, जितने भी क्वेश्चन है, किस प्रकार के क्वेश्चंस है, आपके सैंपल पेपर दिखाने के लिए ये वीडियोस बना रहा हूँ, ठीक है। और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो मैं इन्हीं के क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊंगा। इसी में अथवा जैसे कि पहले बताया गया था कि दो क्वेश्चन में आपके विकल्प दिए गए हैं, ठीक है। तो एक तो पहले क्वेश्चन में विकल्प दिया गया था और एक इसमें दिया गया अथवा, ठीक है। तो यहाँ पर x के लिए हर के लिए यहाँ की, यानी कि यहाँ पर आपको x का मान बताना है। समीकरण है नौ एक्स की घात दो घटा में छः पी एक्स जमा में पी स्क्वायर माइनस में क्यू स्क्वायर बराबर में जीरो है। तो यहाँ पर हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी कि x का मान निकालना है। तो आपका खंड ख जो है, खंड क जो है वो खत्म हो चुका है और नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट है आपका खंड ख, जिसमें कि प्रत्येक प्रश्न जो है वो तीन नंबर का है। मीन्स आपके धीरे धीरे क्वेश्चंस का अंक जो है वो बढ़ता जा रहा है, क्रमानुसार दिया गया है।
सो नेक्स्ट है आपका खंड ख, ठीक है, खंड क जो है वो कंप्लीट हो चुका है और अब है खंड ख। तो खंड ख में सातवां प्रश्न है, लंबी कद प्रतियोगिता का वितरण इस प्रकार है जिसमें 250 छात्रों ने भाग लिया। विद्यार्थियों द्वारा कुल विद्यार्थियों द्वारा कूदी गई माध्यिका दूरी ज्ञात कीजिए, माध्यिका की व्याख्या करें। ठीक है, यहाँ पर जो है ये आपके आंकड़े दिए गए हैं, ठीक है, ये आपका आंकड़ा दिया गया है, डाटा दिया गया है, यहाँ पर आपको माध्यिका निकालना है। ठीक है, माध्यिका, ठीक है, माध्यिका आपको यहाँ पर ज्ञात करनी है इस क्वेश्चन में। फिर आपका प्रश्न नंबर आठवां है, चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त पर स्पर्श रेखाओं का एक युग्म बनाइए। ठीक है, आपको चार सेंटीमीटर वाला, चार सेंटीमीटर आपको एक वृत्त बनाना है जिसकी त्रिज्या चार सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी कि उसका डायमीटर जो है व्यास वो आठ मीटर होनी चाहिए। तो उसमें आपको दो स्पर्श रेखा बनानी है जो कि एक दूसरे से साठ डिग्री के कोण पर झुकी हो। फिर आपका नेक्स्ट नौवां क्वेश्चन है, नीचे दिया गया वितरण एक द्वितीय क्रिकेट मैच में बल्लेबाजों द्वारा बनाए गए रनों को दर्शाता है। रनों की औसत संख्या कीजिए। औसत यानी कि माध्य होता है, ठीक है, औसत यानी कि माध्य होता है, माध्य इंग्लिश में माध्य को मीन कहा जाता है, ठीक है, आप सभी जानते होंगे। तो ये प्रश्न भी आपका तीन ही नंबर का है, सभी प्रश्न इसमें तीन नंबर का है खंड ख में। तो देखते हैं तालिका किस प्रकार का दे रखा है, संख्यायिकी से संबंधित क्वेश्चन है ये, काफी ज्यादा इजी है। तो यहाँ पर आपका जो है ये तालिका दिया गया है, आप देख सकते हो, लिख सकते हो, अपने कॉपी में नोट कर सकते हो, ठीक है। और इस तालिका को देख करके आपको जो है माध्य निकालना है, औसत यानी कि मीन निकालना है। तो इसमें रन बनाए गए हैं वो जीरो से चालीस तक, तो जीरो से चालीस तक बल्ले, बारह बल्लेबाजों ने एक से मतलब जीरो से चालीस तक रन बनाया, फिर बीस बल्लेबाजों ने चालीस से अस्सी तक रन बनाए, फिर इसी प्रकार पैंतीस ने अस्सी से एक सौ बीस तक, फिर तीस ने एक सौ बीस से एक सौ साठ तक, फिर तेईस ने एक सौ साठ से दो सौ तक के रन बनाए। तो इसमें आपको मीन निकालना है, ठीक है, यानी कि माध्य निकालना है। फिर नेक्स्ट आपका प्रश्न नंबर दस, तो प्रश्न नंबर दस जो है वो आपका ऑप्शनल है, यानी कि अथवा वाला है। तो आपका प्रश्न है, अलग अलग ऊंचाई के दो ऊर्ध्वाधर खंभे समतल जमीन पर एक दूसरे से 20 मीटर दूरी पर खड़े हैं। दो खंबा जो है वो अलग अलग ऊर्ध्वाधर, यानी कि जो खंबा होता है ना वो ऊर्ध्वाधर ही होता है, तो, तो वो दोनों खंबे जो है वो 20 मीटर की दूरी पर खड़ा है, ठीक है। दूसरे खंबे के पाद से पहले खंबे के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, दूसरे खंबे जो है उसके पाद से पहले वाले खंबे का शिखर का उन्नयन कोण जो है वो 60 डिग्री दे रखा है और पहले खंबे के पाद से दूसरे खंबे के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। तो ध्रुवों की ऊंचाइयों के बीच का अंतर ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो आपका उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस निकालनी है। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इजी है और ये आपका जो है मेरे ख्याल से एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। ठीक है, आपके ये किताब से ये क्वेश्चन लिया गया है। फिर नेक्स्ट है, इसी में अथवा है। ठीक है, ये करना चाहो तो ये कर सकते हो, नहीं तो ये कर सकते हो। जिसमें आपको लगता है ज़्यादा आसान है, जिसमें आप कम समय में जो इजीली सॉल्व कर सकते हो, आप इन दोनों दोनों में से कोई एक ही सॉल्व कर सकते हो, जो आपको ईजी लगे वो कर सकते हो। तो यहाँ पर है आठ सात एक पॉइंट सात मीटर लंबा एक लड़का इस एक इमारत से 50 मीटर दूर एक क्षैतिज जमीन पर खड़ा है। ठीक है, उसकी आंख से इमारत के शीर्ष का उन्नयन कोण जो है वो 60 डिग्री का है, तो हमें इमारत की ऊंचाई ज्ञात करनी है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इजी है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा आसान है। फिर नेक्स्ट जो है वो है आपका खंड ग। तो खंड ग के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो खंड क और ख मैंने बता दिया है। अब खंड ग में आपके दो क्वेश्चन रह जाते हैं। ठीक है, दो क्वेश्चन है और केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है। ठीक है, केस आधारित। ठीक है, ये देखो आपका ये केस आधारित प्रश्न है। तो अब खंड क जो है आपका, सॉरी अंतिम खंड जो है आपका ग, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो, इसमें इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आने आने वाली वीडियो की, ठीक है, सपोर्ट मटेरियल पर भी वीडियो लाने वाला हूं और इसी का खंड ग और अन्य अगर आपको Hindi Medium में सैंपल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो वो भी आप नीचे कमेंट कर सकते हो। तो अन्य जो भी वीडियोस आने वाला है, इसका अगला पार्ट आने वाला है, उन सभी की सूचना सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे प्रेस कर सकते हो, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको सूचना मिल जाए सबसे पहले। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।